हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 03 Lesson-4 इतिहास, विचारधारा और समाज के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, जिस समाज में हम रहते हैं वहाँ पर अगर कोई भी बड़ा परिवर्तन होता है, कोई भी बड़ा आंदोलन होता है, तो उसके पीछे कहीं ना कहीं कोई ना कोई विचारधारा बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा होता है। फॉर एग्जाम्पल, भारत के अंदर में 1947 के अंदर में हमने अंग्रेजों से आज़ादी पाई। क्या आज़ादी ऐसी मिली? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। उसके पीछे भारत के लोगों के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना थी, राष्ट्रवाद की विचारधारा थी, ठीक है, तब हमें जाकर आज़ादी मिली, ठीक है। उस भावना के कारण लोगों के अंदर में इतना ज़्यादा आक्रोश आया कि अंग्रेजों के खिलाफ हमने विद्रोह किया और तब जाके हमें आज़ादी मिली। तो वहाँ पर कौन सा विचारधारा रोल प्ले कर रहा था? तो राष्ट्रवाद का विचारधारा रोल प्ले कर रहा था, ठीक है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ 1917 में रूस के अंदर में लेनिन और स्टालिन की जो सरकारें थी, ठीक है, उस समय जो वर्क था, विचारधारा जो कर रहा था, तो वहां पर साम्यवाद या फिर समाजवाद का विचारधारा जो विचारधारा था वो बहुत बड़े स्तर पर लोगों के अंदर में आया, लोगों ने उसको एक्सेप्ट किया और बहुत बड़े स्तर पर उसको लेकर आंदोलन किया, जो रूसी क्रांति के नाम पर जाना गया, ठीक है। उसके बाद पूरे रूस के अंदर में साम्यवाद या फिर समाजवाद की सरकार की स्थापना हुई। तो वहां पर कौन सी विचारधारा रोल प्ले कर रही थी? तो वहां पर साम्यवाद विचारधारा रोल प्ले कर रही थी। दिल्ली के अंदर में आज के हम करंट एग्जाम्पल की बात करें तो 2012, 13, 14 के करीब में दिल्ली के अंदर में क्या हुआ, एक भ्रष्टाचार के विरुद्ध में अन्ना हजारे के नेतृत्व में बहुत बड़ा आंदोलन किया गया और पूरा जो दिल्ली था वो एक तरह से हिल गया था। दिल्ली ही नहीं, पूरा ऑल ओवर वर्ल्ड की जो मीडिया थी वो कवर कर रही थी उस आंदोलन को, इतने बड़े स्तर पे था, ठीक है। सभी का सपोर्ट था, कहीं ना कहीं आप भी अगर जानते होगे उस आंदोलन के बारे में, पढ़ा होगा, सुना होगा। और उस आंदोलन से परिवर्तन क्या होता है कि एक तरह से सत्ता परिवर्तन देखने के लिए मिलता है, ठीक है। उस आंदोलन से अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी की उत्पत्ति होती है, अरविंद केजरीवाल बनते हैं और आगे चलकर वो मुख्यमंत्री के तौर पर दिल्ली में शपथ लेते हैं, ठीक है। अब 3 बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं वो, ठीक है। तो ये देखने के लिए मिला। तो उसके पीछे कौन सी विचारधारा थी? तो वहां पे भ्रष्टाचार के विरुद्ध लोगों के अंदर में ये इमेज उन्होंने सेट करी कि मैं जो हूं वो भ्रष्टाचार के विरुद्ध लड़ूंगा, ठीक है, भ्रष्टाचार को मैं खत्म कर दूंगा, और लोगों ने उनसे माना और उसे एक्सेप्ट करके आगे बढ़ने दिया, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो वहां पर भ्रष्टाचार का जो विचारधारा था वो रोल प्ले कर रहा था। कहने का मतलब मेरा ये है कि समाज के अंदर में कोई भी चीज़ें जो होती हैं, कोई भी मूवमेंट्स हो, आंदोलन हो, ठीक है, कोई भी परिवर्तन हो, उसके पीछे कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह का विचारधारा रोल प्ले करता ही है, ठीक है। आपकी बुक में कहा भी गया है कि इतिहास को प्रभावित करने में विचारधारा का महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कभी भी जब हिस्ट्री इंपैक्ट करती है तो वहां पे कहीं ना कहीं विचारधारा होता ही होता है, ये कहा जाता है। चलिए आज के हम इस चैप्टर पे आते हैं। इसके अंदर में हमें पढ़ना है कि विचारधारा का अर्थ होता क्या है, विचारधारा की उत्पत्ति हुई कैसी है, विचारधारा कहते किसे हैं, इसके बारे में बात करेंगे। मेनली इस बुक के अंदर में आपके दो क्वेश्चन हैं, ठीक है, आपके बुक के अंदर में दो क्वेश्चंस दिए गए हैं, उन्हीं क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे और आपका पूरा चैप्टर जो है ऑलमोस्ट क्लियर हो जाएगा। चलिए हम चैप्टर क्वेश्चन पे ही चलते हैं डायरेक्टली।
ठीक है, तो ये आपके स्क्रीन पे दो क्वेश्चन दिख रहे होंगे दोस्तों, ठीक है, अभ्यास सेक्शन के अंदर में। पहला क्वेश्चन है, विचारधारा से आप क्या समझते हैं, इस शब्द के विभिन्न प्रयोगों की चर्चा कीजिए, किस तरीके से प्रयोग किया गया है इसके बारे में चर्चा करते हैं। ठीक है, ये जो पूरा वीडियो है दोस्तों लेक्चर बेस होने वाला है। आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अपनी नोटबुक लेकर बैठें। अगर आपको सॉफ्ट कॉपी चाहिए तो IGNOU की वेबसाइट पे से डायरेक्टली आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, और रिक्वेस्ट यही रहेगा कि अपना नोटबुक लेकर बैठे, जिससे जो भी मैं बोलूँ वो आपको नोट डाउन कर सको। ठीक है, समझ में ना आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। इवन हमारे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप डायरेक्टली Join कर सकते हो और वहाँ पे भी जाके डायरेक्टली क्वेश्चंस पुट अप कर सकते हो। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट आप सभी से यही है कि अगर आप वीडियो देख रहे हो और आपको वीडियो इंपैक्टफुल लगता है, आपके लिए हेल्पफुल लगता है, तो प्लीज़ यार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि उससे हमें मोटिवेशन मिलती है और भी अच्छे से मेहनत करने के लिए। फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ तो विचारधारा से तात्पर्य होता है किसी विशेष वर्ग समूह का एक तरह का आइडियोलॉजी, ठीक है, कि उसका आइडियोलॉजी क्या है, विशेष मतलब कोई भी विचारधारा, कुछ भी आपने बोला, किसी भी विचारधारा को बोला तो किसी ना किसी वर्ग को डिनोट करता है, किसी ना किसी वर्ग से वो संबंध दिखाता है। और कोई भी विचारधारा जिस वर्ग के लिए बोलता है वो हमेशा उस वर्ग का पक्षधर होता है, उसके बारे में ही बोलेगा, उसकी अच्छाइयां ही बताएगा, उसको सपोर्ट ही करेगा। ठीक है, ये चीजें यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलती है। विचारधारा का जो सर्वप्रथम प्रयोग देखने के लिए मिलता है दोस्तों फ्रांस के दार्शनिकों के द्वारा। दार्शनिक कौन होते हैं? जो दूरदर्शी, जो दूर के सोचते हैं, जो विचारक होते हैं, जो विचार करते हैं, ठीक है, चीजों पे अपना थॉट्स देते हैं, ठीक है, उनके द्वारा उपयोग किया गया। कि यहाँ पे उपयोग किया गया तो फ्रांस के अंदर में इसका सबसे पहले उपयोग देखा जाता है। आगे मैं बात करूं दोस्तों तो जो फ्रांस के दार्शनिक थे उसका उपयोग उन्होंने किया मानव मस्तिष्क के दर्शन शास्त्र के तौर पे। दर्शन शास्त्र के तौर पर उन्होंने विचारधारा शब्द का उपयोग किया। ठीक है, मानव मस्तिष्क के दर्शन शास्त्र के अर्थ में विचारधारा शब्द का उपयोग फ्रांस के दार्शनिकों ने किया। अंग्रेजी में इसका अर्थ होता है विचारों के विज्ञान से। ठीक है, अंग्रेजी में इसका अर्थ क्या दिया गया? विचारों के विज्ञान से। सामाजिक विचारों ने अपने विश्लेषण में प्रबोधन के दर्शन को महत्वपूर्ण स्थान दिया। जो सामाजिक विचारक थे, ठीक है, उन्होंने क्या किया, जो प्रबोधन का युग चला था, इनलाइटमेंट का पूरा एक टाइम पीरियड जब चल रहा था, जहाँ पे परिवर्तन देखा जा रहा था, पुनः जागरण देखा जा रहा था, ठीक है, प्रबोधन का जो पूरा युग था जहाँ पे लोग परिवर्तन की आशा करते थे, लोग परिवर्तन को सपोर्ट कर रहे थे, तो वहां पर विचारों का भी एक महत्वपूर्ण स्थान देखा जाता है, दिया गया। ठीक है, सत्रह सौ नवासी, ठीक है, 1789 के अंदर में फ्रांसीसी क्रांति में, जो फ्रांसीसी क्रांति हुई वहां पर दार्शनिकों के द्वारा विचारधारा का महत्वपूर्ण योगदान देखा गया। जो फ्रांसीसी दार्शनिक थे वहां पर कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट रोल था वो विचारधाराओं का था। ठीक है, नेपोलियन, नेपोलियन के बारे में आपने जरूर पढ़ा होगा, आपकी बुक में भी यहाँ पे जिक्र है। नेपोलियन सत्ता विहीन हो गया था, सत्ता से हट गया था, उसका तख्ता पलट एक तरह से हो गया था, सत्ता से हटा दिया गया था नेपोलियन को। और नेपोलियन ने कभी भी विचारधारा को समर्थन नहीं दिया, दार्शनिकों को कभी भी समर्थन नहीं दिया, उसकी वो बहुत ज्यादा आलोचना करते हैं। दार्शनिकों की नेपोलियन बहुत ज्यादा आलोचना करते हैं। कारण क्या है दोस्तों, यहाँ पे तो नेपोलियन का मानना है कि दार्शनिकों के जो विचार होते हैं, जो विचार, जो उस, जो विचारधारा जो दे रहे हैं लोगों को, वो अवास्तविक है, वो अनरियल है, ठीक है, और अव्यवहारिक है, वो व्यवहारिक विचारधारा नहीं है जिस पे आप कोई वर्क कर सको, ऐसा विचारधारा नहीं होता है। ये नेपोलियन का मानना था। इसके पीछे का रीजन ये था कि दार्शनिकों ने लोगों को संप्रभुत्ता, ठीक है, आज़ादी के बारे में चीज़ें बताई कि ऐसे नहीं ऐसे कर लो, संप्रभुत्ता के बारे में बताया, ठीक है। पर नेपोलियन का ये मान, मानना था कि लोगों को आपने ये तो बता दिया, पर क्या वे लोग उस चीज़ को उस चीज़ के लिए सक्षम हैं, ये बहुत बड़ा प्रश्न नेपोलियन ने खड़ा किया था, जिसके कारण से वो दार्शनिकों को, दार्शनिकों के, दार्शनिकों की वो आलोचना करते थे सत्ताविहीन होने के बाद, ठीक है, समझ में आता है। इसका अगर मैं सबसे बड़ा एग्जाम्पल दूं दोस्तों, तो भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ, ठीक है, अंग्रेजों से। ऑलमोस्ट अंग्रेजों ने हमारे ऊपर दो सौ सालों तक राज किया। जब भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो रहा था तो उससे पहले जो भी अंग्रेजी अधिकारी थे उनका यही मानना था कि भारत क्या सक्षम है अपने आप को मतलब पालने के लिए, ठीक है, हम तो आपको संभाल रहे हैं, आपके रूल रेगुलेशन इतना बड़ा कंट्री है, रूल रेगुलेशन इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है आपके कंट्री के अंदर में, आप कैसे रेगुलेट करोगे अपने आप को, अंग्रेजों के लिए बहुत बड़ा क्वेश्चन था, ठीक है। तो सेम यहाँ पर नेपोलियन जैसा यहाँ पर बनता है कि जो विचारक हैं, जो वहाँ पे विचारधारा थी हमारी राष्ट्रवाद की, जिसके कारण से हमें आज़ादी मिली, ठीक है, तो यहाँ पे नेपोलियन जैसा ही सेम सीन बनता है कि नेपोलियन जैसे कहता है कि भाई सत्ताविहीन होने के कारण से विचारक मतलब तर्कहीन चीज़ें बोलते हैं, ठीक है, अव्यवहारिक चीज़ें बोलते हैं, अवास्तविकता को दिखाते हैं, अनरियलिटी को दिखाते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगर लोगों के अंदर में तुमने आस जगा दी तो लोग उसको कैसे अचीव करेंगे, लोग क्या समर्थन है, सा, सम, उन लोगों के अंदर में वो काबिलियत है कि उसको अचीव कर पाएँ। तो ये बहुत बड़ी चीज़ें थी, पर भारत के अंदर में ऐसा था, उन्होंने अचीव किया और आज हम विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र के रूप में स्थापित है, सबसे बड़ी जनसंख्या है हमारी, ठीक है, और सबसे बड़ा मतलब हर तरीके से हम सबसे अव्वल हैं आज के समय हम, हम ये कह सकते हैं। समझ में आता है। मार्क्स की बात करें तो यहाँ पे मार्क्स और एंगल्स करके दो विचारक आते हैं, जिसने हिगल, हिगल के जो आदर्शवाद के कथ्य और पद्धति था उसकी आलोचना करी और आलोचना करते हुए विचारधारा शब्द का प्रयोग किया, ठीक है। हीगल्स के जो आदर्शवाद, आदर्शवाद दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है कि आदर्शवाद होता क्या है, ठीक है, मैंने कई बार पीछे वीडियोस में बताया है, आपको एक बार कमेंट करके बताना है कि आदर्शवाद आपके अकॉर्डिंग होता क्या है। ये आप एक तरह से ये मान लो क्वेश्चन ऑफ द वीडियो है, ठीक है, आपको इसको कमेंट करके आंसर देना है कि आदर्शवाद होता क्या है। कहीं से भी जाओ, सर्च करो, गूगल करो, किसी से पूछो, पर बताना जरूर। तो मार्क्स और एंगल्स ने क्या किया, जो हीगल के आदर्शवाद के जो विचारधारा थी उसके कथ्य और पद्धति की आलोचना करी और उसकी आलोचना करते हुए विचारधारा शब्द का प्रयोग किया। मार्क्स ने हीगल के राज्य और अधिकार संबंधित विचारधारा की आलोचना करी थी, ठीक है। मार्क्स ने हीगल के दर्शन को उलट दिया, जो विचारधारा हीगल ने दिया था कि भाई ये ऐसे होता है, हीगल की जो विचारधारा थी उसको उलट दिया। हीगल ने कहा क्या था? हीगल ने अपने दर्शन में कहा था कि ईश्वर ने मनुष्य का निर्माण किया है। हीगल का मानना था कि जो मनुष्य की उत्पत्ति हुई है वो ईश्वर के द्वारा हुई है, और मार्क्स जो थे, कार्ल मार्क्स थे, वो इसके विपरीत सोचते थे। यहाँ पे मार्क्स ने एक बुक की रचना करी जिसका नाम था economic and philosophy philosophic manuscript, ठीक है। मार्क्स ने एक बुक की रचना करी, ठीक है, जिसका नाम था इकोनॉमिक्स एंड फिलोसफिक मैन्यूस्क्रिप्ट, ठीक है। तो इसकी रचना करी जिसके अंदर में उन्होंने पूंजीवाद समाज में आर्थिक संबंधों पर ध्यान केंद्रित किया, ठीक है। पूंजीवाद समाज के अंदर में आर्थिक संबंध किस प्रकार से वो चल रहा है उसके ऊपर में उन्होंने बहुत ज़्यादा फोकस किया। श्रमिकों एवं पूंजीवादी वर्ग के बीच में गहरे संबंध पर, ठीक है, जिस तरह से शोषण हो रहा था, ठीक है, उसके ऊपर विश्लेषण किया, ठीक है। श्रमिक और पूंजीवादी संबंध के बीच में गहरे संबंधों का उन्होंने विश्लेषण किया। साथ साथ में मार्क्स के द्वारा जो विचारधारा शब्द का प्रयोग था, जो मार्क्स ने विचारधारा शब्द का बहुत बड़े स्तर पर प्रयोग किया, आगे चल के धीरे धीरे कम हो जाता है, पर मार्क्स का जो विचारधारा शब्द का प्रयोग था वो उनकी कई सारी रचनाओं में देखने के लिए मिलता है। चाहे आप economics and philosophic manuscript की मैं बात करूं, वहां पर विचारधारा शब्द का प्रयोग किया गया। साथ साथ में राजनीतिक अर्थशास्त्र की अगर हम बात करें जो मार्क्स के द्वारा लिखा गया था, उसमें भी विचारधारा शब्द का प्रयोग किया गया। थ्योरी ऑफ सरप्लस जो बुक थी उसके अंदर में भी मार्क्स ने विचारधारा शब्द का प्रयोग किया। दास कैपिटल के अंदर में भी किया, और कई सारी जगहों पे मार्क्स ने विचारधारा शब्द का प्रयोग बड़े स्तर पर किया। आगे चल के धीरे धीरे विचारधारा शब्द का प्रयोग धीरे धीरे कम कर देते हैं, पर यह देखने के लिए हमें मिलता है। मार्क्स एक साम्यवादी समाज की कल्पना करते थे। जो मार्क्स थे, कार्ल मार्क्स, वो एक साम्यवादी समाज की कल्पना करते थे कि समाज इस तरह का होना चाहिए था जिसके अंदर में, साम्यवादी समाज के अंदर में वर्ग विहीन, वर्ग विहीन मतलब क्या, कहाँ जहां पर कोई भी वर्ग ना हो, वर्ग में ना बटा हो, वर्ग विहीन समाज की स्थापना करना चाहते थे, जहां पर प्रत्येक व्यक्ति की जो आवश्यकता है उसकी पूर्ति किया जा सके और इस प्रकार से पूर्ण रूप से प्रभावी स्वतंत्रता कायम हो लोगों के बीच में, ये मार्क्स की कल्पना थी, ठीक है। पूंजीवादी वर्ग द्वारा मजदूर सर्वहारा वर्ग का शोषण पर ध्यान केंद्रित किया मार्क्स ने, ठीक है। जैसे पूंजीवादी वर्ग क्या करता है, नॉर्मली ये देखा जाता है कि पूंजीवादी वर्ग हमेशा सर्वहारा वर्ग और मजदूर वर्ग का शोषण करता है, ठीक है। तो मार्क्स ने उसके ऊपर भी फोकस किया, उसके ऊपर में भी बोला मार्क्स ने, ठीक है। यहाँ पे लेनिन का भी आता है, लेनिन की विचारधारा, लेनिन कहाँ से संबंध करते थे, तो रसिया से, संयुक्त जो मतलब उस समय यूएसएसआर था, ठीक है, यूएसएसआर सोवियत संघ, तो वहां से लेनिन की संबंध था। तो लेनिन भी क्या कहते हैं, विचारधारा शब्द का प्रयोग करते हैं, कई जगह पे वो विचारधारा शब्द का प्रयोग किया और मजदूर और सर्वहारा वर्ग पर उन्होंने ध्यान केंद्रित किया। पूंजीवाद का उन्होंने कट्टर विरोधी के तौर पे देखे गए लेनिन भी, ठीक है। और यहीं से वहाँ पे सोवियत संघ के अंदर में साम्यवाद की विचारधारा की उत्पत्ति होती है और 1917 में रूसी क्रांति वहाँ पे देखने के लिए मिलती है, जिसे हम अक्टूबर की क्रांति, सोवियत क्रांति और कई सारे नामों से जानते हैं। ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से ये पूरा पहला क्वेश्चन हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं। ठीक है, मैंने नॉर्मली लेक्चर बेस पे बोला है दोस्तों, सारा पॉइंट्स आपकी बुक से उठाए गए हैं, आप पढ़ोगे एक बार, बहुत सारी चीज़ें आपको जानने के लिए मिलेंगी इस चैप्टर के अंदर में, इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ठीक है, मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार आप पढ़ें इस बुक को, ठीक है, जिसके बाद आप इसको समझ पाओगे। और जो भी मैंने बोला है आप उसको वन बाई वन सुनते जाइए, सही से नोट डाउन कीजिए, उसके बाद स्टडी कीजिए, अच्छे से आपको कवर कर लोगे। ठीक है, कहीं पे कोई डाउट रहता है आप डायरेक्टली कमेंट कीजिए, वो बताइए। कई बार बच्चे बोल रहे होते हैं कि सर आप नोट्स बनाकर करिए, पढ़ाइए, आइडिया अच्छा होता है नोट्स बना के पढ़ाने का, बट दोस्तों सिंपल से यहाँ पे लॉजिक मेरा ये है कि आप छठी सातवीं आठवीं के स्टूडेंट्स नहीं हो, आप एमए के हो। अगर आप रेगुलर क्लासेस भी लेते हो ना कॉलेज के अंदर में जाके, तो जो प्रोफेसर आता है वो आता है, चेयर पे बैठता है और नॉर्मली आपको लेक्चर जो टॉप टॉपिक होगा आपका डे का वो बताएगा, बोलेगा, बैठकर चला जाएगा। कुछ अगर उसको पॉइंट लिखने होंगे बोर्ड पे तो दो चार पॉइंट लिखा जिस तरह से मैंने लिखा है और वो चला जाएगा। सिंपल सा लॉजिक यही होता है, एमए के अंदर में लेक्चर बेसिस पे पढ़ाया जाता है। ठीक है, तो वो आपको आदत डालनी पड़ेगी, भले ही आप ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हो नहीं ले रहे हो क्लासेस, तो पर आदत आपको डालनी पड़ेगी, आगे आपके लिए यूजफुल होगा। ठीक है, चलिए आगे हम अगले क्वेश्चन की बात करें कि इतिहास के कालचक्र को प्रभावित करने में विचारधारा की क्या भूमिका रही है। देखो, हमेशा हिस्ट्री को जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट करता है वो कहीं ना कहीं विचारधारा होता है। वो मैंने स्टार्टिंग में, वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था कि जैसे दिल्ली के अंदर में ही परिवर्तन हुआ तो उसके पीछे भी क्या बड़ी बात थी कि भ्रष्टाचार का विचारधारा लोगों के अंदर में था, लोग परिवर्तन चाहते थे, उसके कारण से परिवर्तन हुआ। 1917 के अंदर में सोवियत संघ के अंदर में परिवर्तन हुआ, ठीक है, वहां पर साम्यवाद की विचारधारा थी। ठीक है, फ्रांस के अंदर में क्रांति हुई, फ्रांसीसी क्रांति हुई, तो वहां पर भी जो सबसे बड़ा रोल था वो विचारधारा का था और फ्रांस के अंदर में ही सबसे पहले विचारधारा शब्द का उपयोग किया गया। ठीक है, उसी तरह से भारत की आज़ादी हुई, कोई भी आज़ादी आप ले लो, ठीक है, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं राष्ट्रवाद की भावना रहती है, तो उसके कारण से हमें वो चीज़ें मिली। ठीक है, कोई भी पर्यावरण आंदोलन हो रहा है, ठीक है, आ, समाज के अंदर में समाज से जुड़ा हुआ कोई आंदोलन हो रहा है, तो वहाँ पर कोई ना कोई विचारधारा होती है जिसके कारण से परिवर्तन हमें देखने के लिए मिलता है। कहा जाता है कि इतिहास को प्रभावित करने में विचारधाराओं की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है। विचारधारा उस समाज, उस सामाजिक व्यवस्था से जुड़ी हुई है जिसमें यथार्थ का अभाव है। यथार्थ मतलब जैसे का जिस तरह है उसी तरह से दर्शाना, ठीक है, इसका अभाव है, इससे जुड़ा हुआ है। ठीक है, इस तरह इतिहास एक नहीं बल्कि अनेक विचारधाराओं पे से भरा हुआ है। यहाँ पे कई कई बार अगर हम सोचें कि इतिहास में ओनली एक ही आइडियोलॉजी, एक ही विचारधारा को पढ़ना है, तो ये गलत है। ठीक है, इतिहास में अलग अलग विचारधारा होते हैं, जितने लोग उतनी विचारधारा, आप ये कह लो। ठीक है, आप जिस चीज़ को भी समर्थन करते हो, अगर मान लो आप बीजेपी को समर्थन करते हो, कांग्रेस को समर्थन करते हो, लेफ्ट पार्टीज को समर्थन करते हो, किसी भी पार्टी को, अगर हम बीजेपी को समर्थन कर रहे हैं तो बीजेपी की भी अपनी एक विचारधारा है कि हम इस चीज़ के लिए हम पॉलिटिक्स खेलते हैं।
कांग्रेस को समर्थन कर रहे हैं या फिर आम आदमी पार्टी को समर्थन कर रहे हैं, ठीक है, तो उनकी भी एक अपनी विचारधारा है कि भाई हमारी ये आइडियोलॉजी है, ठीक है। किसी भी पार्टी को समर्थन करते हो तो एक आइडियोलॉजी है। किसी ग्रुप को, क्लास के अंदर में मान लो एक क्लास है, उसके अंदर में टोटल चालीस बच्चे हैं और चालीस बच्चे दस दस का ग्रुप बना हुआ है, ठीक है, दस दस का ग्रुप बना हुआ है, तो दसों एक हर एक ग्रुप, चारों ग्रुप के अंदर में जो लड़के होंगे उनकी विचारधारा आपस में मैच नहीं करती होगी, थोड़ी अलग अलग विचारधारा होगी। रीजन क्या है कि वो लोगों की सोच किस तरह से है और उसके हिसाब से वो वर्क करेंगे। अगर दो ग्रुप की विचारधारा सेम रही तो उन दोनों में कभी भी लड़ाई होगा ही नहीं, वो दोनों आपस में ही चलेंगे, ठीक है। विचारधारा अलग हुआ, चीज़ें बदल जाएंगी। सपोज करो, इसका एग्जांपल सबसे बड़ा अगर मैं देखूं आज के समय के हिसाब से, तो पहले बीजेपी और शिवसेना का बहुत गहरी मित्रता देखी जाती थी। शिवसेना भारत की जो पार्टी है महाराष्ट्र के अंदर में, ठीक है, तो गहरी मित्रता देखी जाती थी। रीज़न क्या था कि दोनों हिंदुत्ववादी मुद्दों पे लड़ते थे, ठीक है, हिंदुत्ववादी चीज़ों के लिए बोलते थे, और दोनों के जो पॉइंट्स थे ना लड़ने के, मैन जो उसके अंदर में मैनिफेस्टो के अंदर में, वो ऑलमोस्ट सेम थे, उसके कारण से ये चीज़ें देखी जाती थी। पर धीरे धीरे समय परिवर्तित हुआ, अब जो शिवसेना थी वो शिवसेना दूसरे पार्टियों की तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हुई, उनके विचारधारा को उन्होंने अपनाया, ठीक है। अब उन्होंने अपने विचारधारा में परिवर्तन किया या फिर अपनी विचारधारा को छोड़ दिया, तो उसके कारण से बीजेपी और वो अलग हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये चीज़ें मिलती हैं। अगर आपकी विचारधारा सेम है किसी से तो आप उस जगह पे ज़्यादा समय तक रह सकते हो, अगर विचारधारा सेम नहीं है तो आप उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाओगे ही जाओगे, ये चीज़ें देखी जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी यही चीज़ें कहा गया कि विचारधारा मतलब ये नहीं है कि एक ही है, और विचारधारा हमेशा इतिहास के कालचक्र को प्रभावित करती है, जो समाज के जैसे को तैसा देना चाहती है, जिस तरह का समाज है उस तरह से वो चीज़ों को परिवर्तित करना चाहती है, विचारधारा हमेशा ये करता है। जबकि कुछ विचारधारा समाज के अंदर में क्रांतिकारी परिवर्तन लाना चाहते हैं, सामाजिक परिवर्तन लाना चाहते हैं। देखो विचारधारा कई तरह के होते हैं, कुछ विचारधारा क्या होता है कि जिस तरह से चल रहा है सोसाइटी उस तरह से चलने दो, ये भी एक विचारधारा है। कुछ विचारधारा परिवर्तन के लिए वर्क करते हैं कि यार समाज के अंदर परिवर्तन की जरूरत है। कुछ विचारधारा नकारात्मक सोच के लिए होते हैं कि यार इस तरह से नहीं इस तरह से होना चाहिए, तो वो चीज़ें यहाँ पे विचारधारा रोल प्ले करती है, ठीक है। तो ये इस तरह से ये टॉपिक था आपके। इसके अंदर में मेनली जो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा पढ़ने के लिए, अगर मैं बताऊँ स्टार्टिंग से तो आपको क्या पढ़ना चाहिए इस बुक के अंदर में, तो यहाँ पे कुछ टॉपिक्स हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो विचारधारा का अर्थ है, इसको आप थोड़ा डीपली स्टडी कीजिए, और इतिहास में विचारधारा, ये तीनों टॉपिक्स जो है ना उत्तरकालीन लेखन, इन तीनों टॉपिक्स को थोड़ा सा टाइम देकर आप पढ़िए। आपको जो मैंने बोला है इस वीडियो के अंदर में वही चीज़ें सेम वहाँ पे भी मिलने वाली हैं, बट इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, ठीक है, तो वहाँ पे कीजिएगा। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, वीडियो आपको समझ में आया नहीं आया कमेंट करके बताएं, ठीक है। क्वेश्चन ऑफ द वीडियो जो था, ठीक है, आदर्शवाद विचारधारा क्या है वो भी कमेंट करें, ठीक है, और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें, और आपको किस तरह की वीडियो चाहिए इसका कमेंट करके हमें जरूर बताएं friends. Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.